हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ेंगे NUTRITION IN ANIMALS। तो इस चैप्टर में हम लोग ये चीज़ स्टडी करने वाले हैं कि जो एनिमल्स होते हैं उनका न्यूट्रिशन कैसे मिलता है, वे न्यूट्रिशन कैसे ऑब्टेन करते हैं, है ना। इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग इस चैप्टर में एक्सप्लेन कर, करने वाले हैं। न्यूट्रिशन का मतलब पोषण, है ना, जिनसे उनका ग्रोथ होता है, जिनसे उन्हें एनर्जी मिलती है, जिसके द्वारा उन्हें बीमारियों से प्रोटेक्शन होता है। तो ये सब कुछ न्यूट्रिशन के द्वारा होता है। तो एनिमल्स में ये न्यूट्रिशन कैसे ऑब्टेन होते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग इस चैप्टर में देखने वाले हैं। तो आइए अब हम लोग शुरू करते हैं। तो you have, you have learn in chapter 1 that plants can prepare their own food by the process of photosynthesis, but animals, but animals cannot, but animals, animals, uh, uh, but animals cannot, yes. तो आ, हम लोगों ने चैप्टर 1 में पढ़ा कि प्लांट जो होता है ये अपना फूड खुद तैयार कर लेता है by the process of photosynthesis, यानी कि फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के द्वारा। तो इसका क्या मतलब हुआ कि जो प्लांट होता है उसको अपना फूड प्रिपेयर करने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, ये दो चीज, कार्बन डाइऑक्साइड उसको एयर से मिल जाता है, वाटर उसको अर्थ से जो है वह एब्जॉर्ब कर लेता है। उसके बाद आ, सनलाइट, सनलाइट सन से मिल जाता है, क्लोरोफिल उसके पास मौजूद होता है। इन सबको, सबको मिलाकर इस सब में एक केमिकल रिएक्शन होता है और उसके द्वारा इसका फूड बनता है जिसे हम लोग ग्लूकोज बोलते हैं। तो ये फूड जो है ना, ये पौधा जो है ये खुद अपने से तैयार कर लेता है और इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। फोटो का मतलब होता है लाइट, सिंथेसिस का मतलब होता है प्रिपेयर करना, यानी कि जिसको प्रिपेयर करने के लिए लाइट की जरूरत पड़ती है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस जो प्लांट करता है तो इसके लिए सनलाइट की जरूरत पड़ती है और ये सनलाइट के प्रेजेंटेशन में ही हो पाएगा, प्रेजेंस में ही हो पाएगा। तो बट एनिमल्स कैन नॉट, यानी कि एनिमल्स जो है ये अपना फूड खुद प्रिपेयर नहीं कर सकते जिस तरह से प्लांट अपना फूड खुद प्रिपेयर कर लेते हैं। Animals get their food from plants. तो जानवर जो है ये अपना फूड कहाँ से ऑब्टेन करते हैं? प्लांट्स के द्वारा। Either directly by eating plants और इनडायरेक्टली बाय ईटिंग एनिमल्स।
तो एनिमल्स दैट ईट प्लांट, तो ये जो है एनिमल्स जो होते हैं वह डायरेक्टली या इनडायरेक्टली अपने फूड के लिए ये डिपेंड रहते हैं किस पर, प्लांट पर। कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं, डायरेक्टली का मतलब ये हुआ कि कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जो डायरेक्ट प्लांट को खा लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जो इनडायरेक्टली डिपेंड है, यानी कि वह, अ, वैसे एनिमल्स जो प्लांट को खाते हैं और फिर उस एनिमल्स को दूसरे एनिमल्स खाते हैं, तो ये इनडायरेक्टली प्लांट पे डिपेंड हो गए। Some animals eat both plants and animals. कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जो प्लांट्स को भी खाते हैं और कुछ एनिमल्स को भी खाते हैं। तो जैसा कि आपने पढ़ा होगा कि एनिमल्स जो होते हैं उसको तीन कैटेगरी में क्लासिफाई किया जाता है, तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। एक होता है हर्बीवोर्स, तो हर्बीवोर्स जो होता है जो प्लांट को खाता है। दूसरा होता है कार्निवोर्स जो क्या करता है वह मांस को खाता है। और तीसरा होता है ओमनीवोर्स, तो ओमनीवोर्स जो हो गया जो प्लांट और एनिमल्स दोनों को खाता है। तो इसको आ, प्लांट और एनिमल्स दोनों को जो खाता है उसको हम लोग बोलते हैं ओमनीवोर्स। तो यहाँ पर भी यही बात बताया जा रहा है कि some, some animals eat both plant and animals, जो दोनों को खाता है। Recall that all organism including humans require food for growth, repair and functioning of the body. तो एक बार, आ, जैसा कि हम लोग जानते हैं, हम लोगों ने ये चीज़ पहले भी पढ़ा है कि जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं उन सभी को, आ, ग्रोथ करने के लिए, उनके बॉडी को रिपेयर करने के लिए, उनके बॉडी को, आ, मेटाबॉलिज्म को एक्टिव रखने के लिए, आ, उन्हें बीमारियों से बचाने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए, उनके शरीर के सारे सभी ऑर्गन को सही तरीके से काम करने के लिए, इन सभी चीज़ों के लिए फूड की ज़रूरत होती है। Animals nutrition include nutrient requirement, mode of intake, intake and food and its utilization of the body. तो जितने भी एनिमल्स होते हैं वे सभी अपना न्यूट्रिशन जो है, सभी को न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है और वे सभी अपने तरीके से उस फूड को इनटेक करते हैं, यानी कि लेते हैं, और जिससे उनके वे अपने बॉडी के द्वारा उसे यूटिलाइज करवाते हैं। तो you have studied In class six that food consist of many components, try to recall and list them below. तो आपने पिछले क्लास में भी पढ़ा होगा, पढ़ा है कि फूड जो होता है उसमें बहुत सारे कंपोनेंट्स मिले होते हैं और ये सारे कंपोनेंट्स जो है सो उसमें शामिल होते हैं हमारे फूड में, और जिससे जो है सो हमारे, हमारा ग्रोथ होता है, रिपेयर होता है, हमारा बॉडी रिपेयर होता है, कहीं पे कट जाता है तो उसको हील करना, है ना, बीमारियों से बचाना, हमारे बॉडी ऑर्गन का फंक्शनिंग करना, तो ये सब कुछ जो है सो किसी न किसी कंपोनेंट के द्वारा ही होता है और ये सभी कंपोनेंट जो है सो हमें फूड के द्वारा मिलता है। तो try to recall and list them below, है ना। तो अब हम लोग इसको, आ, ये जो लिस्ट नीचे दिया जा रहा है इसको हम लोग, आ, पूरा करने की कोशिश करते हैं। तो अब हम लोग देखते हैं the components of food such as carbohydrate are complex substances. तो जो कंपोनेंट्स होते हैं, तो हमारा फूड में जो कंपोनेंट होता है जैसे कि विटामिन्स है, मिनरल्स है, फैट्स है, है ना, कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन्स है, तो ये सब हमारा, हमें, हमारे ये सब शामिल होता है कंपोनेंट हमारे फूड में। तो ये इसके द्वारा हमारा बॉडी ग्रोथ करता है, रिपेयर होता है, डिजीज से प्रोटेक्ट होता है, है ना। तो ये सब हमारे लिए ज़रूरी है और ये सब हमें फूड से ऑब्टेन हो जाता है। तो जो हमारा फूड होता है उसमें एक कार्बोहाइड्रेट जो है कंपोनेंट होता है जो बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है। This complex substances can not be utilised as such. तो ये जो कॉम्प्लेक्स सबस्टांस है कार्बोहाइड्रेट, इसको हमारा बॉडी जो है ऐसे यूटिलाइज नहीं कर सकता है क्योंकि ये बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। तो so they are broken down into simpler substances, इसलिए इसको जो है सो सिंपल सबस्टांसेज में टूटना जरूरी होता है। जब तक ये सिंपल सबस्टांसेज में टूटेगा नहीं तब, तब तक हमारा बॉडी इसको यूटिलाइज नहीं कर पाएगा। The breakdown of complex component of, component of, component of food into simpler substances is called digestion. तो ये जो हमारा फूड होता है, है ना, ये जो फूड है जो कॉम्प्लेक्स है, और इस कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल सबस्टांसेज में टूटने का जो प्रोसेस होता है, इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं डाइजेशन। तो different ways of taking food, तो फूड जो होता है उसको टेक करने का बहुत सारा जो है सो अलग-अलग तरीका होता है। अलग-अलग एनिमल्स जो होते हैं, अलग-अलग ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, वह अलग-अलग तरीके से फूड को इनटेक करते हैं, जिसको हम लोग मोड ऑफ टेकिंग बोलते हैं। तो the mode of taking food into the body varies in different organism. तो अलग-अलग जीवों में, अलग-अलग जानवरों में ये अलग-अलग तरीके से फूड को इनटेक करने का तरीका होता है। बीज एंड हम Mining, uh, humming birds, uh, suck the nectar of plants. तो जैसे कि मधुमक्खियाँ होती है या ह्यूमिंग बर्ड होता है, ये क्या करती है कि अपना फूड जो है प्लांट के नेक्टर से ये ऑब्टेन करती है। Infants of human and many other animals feed the on mother's milk. Human का जो बेबी होता है इन्फेंट, या जानवरों का जो बेबी होता है जैसे काउ, कैटल वगैरह का, तो ये जो है, आ, जो फीड अपना भोजन जो ऑब्टेन करती है वह अपने मदर्स के मिल्क का, यानी कि उनकी जो माँ होती है उसके दूध को ये अपने भोजन के रूप में ग्रहण, ग्रहण करती है, लेती है। Snakes like the pythons, swallow the animals the prey upon. उसके बाद आ, जो सांप होता है जैसे कि पाइथॉन, ये क्या करती है कि ये जानवरों के, आ, को अपना शिकार बनाती है, उसको वह निगल जाती है। Some aquatic animals filter tiny food particles floating nearby and feed upon them. और बहुत सारे एक्वेटिक एनिमल जो होते हैं, एक्वेटिक एनिमल्स का मतलब हो गया कि जो पानी में रहने वाला जो जीव होता है, तो वह जो है क्या करता है कि जो पानी के में या पानी के किनारे, यानी पानी में बहुत सारे ऐसे फूड पार्टिकल होते हैं जो फ्लोट करते रहते हैं, तैरते रहते हैं, या पानी के किनारे भी बहुत सारा पाया जाता है, तो उसको ये क्या करता है कि यह पार्टिकल्स को जो है सो अपना फूड के रूप में इस्तेमाल करता है। उस टीनी पार्टिकल को यह ऑब्टेन कर कर अपने फूड के रूप में इस्तेमाल करता है।